किताबें बहुत सी पढ़ी होगी तुमने, मगर कोई चेहरा भी तुमने पढ़ा है। बता मेरे चेहरे पे क्या क्या लिखा है। किताबें बहुत सी पढ़ी होगी तुमने, मगर कोई चेहरा भी तुमने पढ़ा है। पढ़ा है मेरी जान नजर से पढ़ा है, बता मेरे चेहरे पे क्या क्या लिखा है। Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. Inclusive education, समावेशी शिक्षा का ये मैं पार्ट टू लेकर आया हूँ। पार्ट वन तक आपने देखा कि समावेशी शिक्षा क्या होती है, तो आपने देखा कि समावेशी शिक्षा वैसी शिक्षा होती है जो किसी छत के नीचे सभी को एक साथ बैठाकर एक समान रूप से उसके योग्यता, उसकी अभिवृत्ति और उसके रुचि के अनुसार व्यवस्था की जाती है अधिगम सामग्री का। यानी inclusive education, समावेशी शिक्षा वैसी शिक्षा होती है जिसमें सबको साथ लेकर चलने की बात करता है। इसमें किसी भी प्रकार का जो किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता है, चाहे वह किसी भी प्रकार के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक या बौद्धिक क्षमता वाले बच्चे क्यों ना। विभिन्नताओं को मिटाने की बात नहीं करता है, बल्कि विभिन्नता को संसाधन बनाते हुए एकता लाने की बात की जाती है। तो शिक्षा सभी के लिए है, शिक्षा बिना बोझ के और सभी को समान रूप से शिक्षा मिले, सभी समाज के मापदंडों को सीख सके, किसी भी प्रकार का भेदभाव न हो, किसी प्रकार का अंतर न हो, वह आपने पढ़ा। तो आइए हम आज देखते हैं समावेशी शिक्षा की प्रकृति क्या, नेचर ऑफ inclusive education. यानी समावेशी शिक्षा की प्रकृति सभी बच्चों के हक में होनी चाहिए, किसी एक बच्चे को ध्यान में रख कर नहीं बनाई जाती, बल्कि सभी बच्चों को अंदाजा देखा, क्या कहते हैं उसको दिमाग में रखकर ही यह व्यवस्था की जाती है। सामान्य एवं विशिष्ट दोनों प्रकार के बालक सम्मिलित होते हैं। सामान्य बालक नॉर्मल चाइल्ड, जिसका आईक्यू लेवल 90 से 110, जिसको हम लोग औसत बच्चा भी कहते हैं या एवरेज चाइल्ड भी कहते हैं। और विशिष्ट वैसे बालक कहते हैं जिसका आईक्यू पावर जो होता है 140 प्लस होते हैं या आपका 70 से नीचे होते हैं। तो दोनों प्रकार के जो बालक होते हैं इसको शामिल किए जाते हैं समावेशी शिक्षा में। समावेशी शिक्षा के अंतर्गत शारीरिक या मानसिक रूप से दिव्यांग बालकों को कुछ विशेष सुविधाएं प्रदान करके शिक्षा प्रदान की जाती है। अब हम लोग देखते हैं समावेशी शिक्षा की आवश्यकता क्या है, नेसेसिटी ऑफ inclusive education.
पहला है सामाजिक एकीकरण को सुनिश्चित करने हेतु, दूसरा समानता के सिद्धांत हेतु, तीसरा मानसिक विकास करने हेतु, चौथा अधिक व्यय से बचने के लिए और पांचवा शिक्षा को एक करने हेतु। तो आइए सब पर थोड़ा सा डिटेल हम लोग देखते हैं और सुनते हैं। ध्यान दीजिएगा, समावेशी शिक्षा की आवश्यकता के बारे में पहला जो पॉइंट है वह सामाजिक एकीकरण को सुनिश्चित करने हेतु। समावेशी शिक्षा की वजह से हम समाज को इकट्ठा करते हैं, तब वे एकीकरण के कारण सामाजिक गुणों को अन्य बालकों के साथ ग्रहण करते हैं, उनमें सामाजिक गुणों के साथ समायोजन करने की क्षमता बढ़ जाती है। और दूसरा है समानता के सिद्धांत हेतु। समावेशी शिक्षा के अनुसार हम सभी बच्चों को समान समझकर शिक्षा के बारे में सोचते हैं और समावेशी शिक्षा के द्वारा ही समानता के उद्देश्य की प्राप्ति संभव है। तीसरा है मानसिक विकास करने हेतु। समावेशी शिक्षा के कारण सभी बच्चे एक साथ शिक्षा के समान अवसर प्रयोग करते हैं और जिसकी वजह से अपंग बालक भी सामान्य और प्रतिभाशाली बच्चों के साथ मिलकर अपना मानसिक विकास कर लेते हैं। चौथा पॉइंट है अधिक व्यय से बचने के लिए। यदि हम अपंग बच्चों के लिए अलग से स्कूल की व्यवस्था करते हैं तो उनके लिए हमें अलग से खर्च करना पड़ेगा, परंतु यदि हम उनको सामान्य बच्चों के साथ पढ़ाते हैं तो कुछ खर्च को कम कर सकते हैं। शिक्षा को एक करने हेतु पांचवा पॉइंट है, हम शिक्षा को एक समावेशी शिक्षा के द्वारा ही संभव कर सकते हैं, क्योंकि समावेशी शिक्षा सभी के लिए समान अवसर प्रदान करते हैं। अब देखिएगा एक पॉइंट, वंचित बालक के बारे में डिसएडवांटेज चिल्ड्रन कौन होते हैं। जब किसी बच्चों को सामान्य सुख सुविधाएं नहीं मिलती तो उसे हम वंचित बालक कहते हैं, यानी समाज के मापदंडों को सही तरीके से उपलब्ध न होना, वैसे बच्चों को हम लोग वंचित बालक कहते हैं। हर बालक को हम वंचित बालक कह सकते हैं क्योंकि हर बच्चे को कोई ना कोई तो असुविधा रहती ही है। वंचित बालकों के प्रकार देखते हैं, टाइप्स ऑफ डिसएडवांटेज चिल्ड्रन। तो अनुसूचित जाति के बालक, चिल्ड्रन ऑफ शेड्यूल्ड चिल्ड्रन। समाज में पुरानी कुरीतियों की वजह से छुआछूत पाया जाता है और अनुसूचित जाति के लोग आज भी सामाजिक गतिशीलता से वंचित रहते हैं, यानी समाज के क्रियाकलाप, समाज के धार्मिक परंपराओं से उन्हें दूर रखा जाता है। दूसरा है आर्थिक दृष्टि से वंचित बालक, disadvantage children from the view point of economic. कुछ बच्चे आर्थिक दृष्टि से भी वंचित पाए जाते हैं। आर्थिक असमानता के कारण ऐसे बालकों को गरीबी का सामना करना पड़ता है और ऐसे बालकों को शिक्षण सुविधाएं अच्छी तरह से नहीं मिल पाती। और तीसरा वंचित बालकों के प्रकार है सामाजिक दृष्टि से वंचित बालक, disadvantage children from the view point of social aspect. जो बच्चे गरीबी, परिवार की खराब स्थिति के कारण वंचित रह जाते हैं वे सामाजिक रूप से वंचित बालक कहलाते हैं।
ये बच्चे समाज, जाति, धर्म के आधार पर पिछड़ जाते हैं और ये बच्चे संवेगात्मक रूप से अस्थिर होते हैं। और चौथा है अधिगम अयोग्यता वाले बच्चे, चिल्ड्रन विद लर्निंग डिसेबिलिटी। अधिगम अयोग्यता वाले बच्चे वे बच्चे होते हैं जो अधिगम संबंधी गंभीर अयोग्यताओं से पीड़ित होते हैं और उन्हें अधिगम अयोग्य बच्चे कहते हैं। अब अधिगम अयोग्यता वाले बच्चों की विशेषताएं देखेंगे, characteristics of children with learning disability. पहला, भाषा और गणित में कठिनाई। भाषा के कौशल लिखना, पढ़ना, बोलना, सुनना तथा गणित योग्यताओं में कठिनाई आना, ये अधिगम अयोग्यता वाले बच्चों की विशेषताएं हैं। दूसरा, गंभीर अधिगम समस्याएं, सीखा हुआ याद न रहना। तीसरा, बुद्धि, अधिगम अयोग्यता वाले विद्यार्थी की बुद्धि सामान्य हो सकती है। चौथा, अभिप्रेरणा का अभाव, ऐसे विद्यार्थी में अभिप्रेरणा और उत्साह का अभाव होता है। और पांचवा, संवेगात्मक लक्षण, विद्यार्थी में अतिक्रियाशीलता और व्याकुलता के लक्षण प्रकट हो सकते हैं और वह मनचला बन सकता है या समाज के लिए घातक हो सकता है। Difference between integrated education and inclusive education, एकीकृत शिक्षा एवं समावेशी शिक्षा में अंतर को देखते हैं। एकीकृत शिक्षा, समावेशी शिक्षा। देखिए, एकीकृत शिक्षा जो था इसमें क्या था कि दाखिला सभी को ले लेना, किंतु उनके अनुसार व्यवस्था नहीं की जाती है। माने कहने का अर्थ है कि एकीकृत जो शिक्षा होती है उसमें शामिल तो सभी बच्चों को कर लिया गया, लेकिन उसमें उसके अनुसार, उसके कमी के अनुसार, उसकी निरोगिता के अनुसार, उसकी कठिनाई के अनुसार वहां पे कोई व्यवस्था नहीं की गई, यानी सबको एक ही डंडे से हाँक दिया गया। लेकिन समावेशी शिक्षा में क्या था, सभी को शामिल भी किया गया, सभी को दाखिला भी लिया गया और उनके अनुसार, उनके जरूरत के अनुसार, उनकी आवश्यकता के अनुसार उसके कमी को पूरा किया गया और वहां पे उनके अनुसार संसाधन का भी व्यवस्था की गई और अधिगम संबंधी जो आपकी विधियां थी उसको भी शामिल किया गया। यानी हर तरह की व्यवस्था समावेशी शिक्षा में दी गई ताकि बच्चे एक साथ बैठकर और पढ़ सके और उनकी कमियों को सारे एक साथ दूर कर दिया जाए। दूसरा, एकीकृत शिक्षा एक खास स्थान पर जरूरत को पूरा किया जाता है। एक खास स्थान मतलब जो एकीकृत शिक्षा, इसमें बच्चों को क्या किया जाता था कि जिसको कमी होती थी ना, उसको एक विशेष रूम बना होता था, वहां पे जाकर उसकी कमियों को दूर किया जाता था, लेकिन एक साथ उसको दूर नहीं किया जाता था सभी बच्चों के अनुसार। समावेशी शिक्षा में दूसरा पॉइंट है कि सभी को एक साथ उनके कमी के अनुसार पूरा किया जाता है, यानी एक छत के नीचे चाहे सामान्य बच्चा हो चाहे विशिष्ट बच्चा हो, सबको रखा जाता है और सभी को एक समान ढंग से और एक अधिगम शैली का प्रयोग करते हुए उनके जरूरत के मुताबिक पूरा किया जाता है। क्लास में ही, वर्ग में ही, उसे किसी बाहरी जगह पर लाना एक अलग नहीं किया जाता है। एकीकृत शिक्षा में तीसरा है कि व्यवस्था के अनुसार बच्चे की करण तो कर लिया, लेकिन बच्चे के अनुसार व्यवस्था को बदला नहीं गया। यानी यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि एकीकृत शिक्षा में क्या हुआ कि व्यवस्था के अनुसार बच्चे एकीकरण तो कर लिया, यानी बच्चे के अनुसार नहीं, व्यवस्था के अनुसार बच्चे को चेंज किया गया। व्यवस्था में कोई परिवर्तन नहीं किया गया, व्यवस्था में कोई बदलाव नहीं किया गया, जो बना हुआ है उसी में बच्चे को ढलना है, चाहे तुम आगे विकास करो या ना करो, तुम रहो या ना रहो। लेकिन जो समावेशी शिक्षा था उसमें व्यवस्था में बदलाव होगा बच्चे के अनुसार, यानी इसमें सारा चीज जो होता था बच्चे के अनुसार। और बच्चे के अनुसार कहने का अर्थ है कि बच्चे को जिस प्रकार की जरूरत है, जिस प्रकार की योग्यता है, उसी प्रकार का वहां पे व्यवस्था की जाती थी, सभी को एक साथ बैठाकर। और इसी में बाला भी टर्म आता है, जिसे हम लोग बिल्डिंग एज लर्निंग एड कहते हैं, यानी बच्चे के अनुसार वहां पे इमारत का भी निर्माण किया गया, स्कूल का भी निर्माण किया गया और इसी में रैंप का व्यवस्था किया गया, ताकि इसमें दिव्यांग जो बच्चे होंगे शारीरिक रूप से वह भी आसानी से अपने किस चीज से, तो अपने व्हील चेयर से या बैसाखियों की मदद से आसानी से पहुंच सकते हैं। तो ये सारा बदलाव था दोनों में। तो एकीकृत शिक्षा जो था वो उतना प्रभावी नहीं था, लेकिन समावेशी शिक्षा जो काफी प्रभावित हुआ, प्रभावी हुआ और आज काफी ये मान्य भी है। तो समावेशी शिक्षा और एकीकृत शिक्षा दोनों में आपने इस प्रकार से अंतर देखा। और जो वीडियो नंबर वन है, पार्ट वन है, उसे भी जाकर आप देख लीजिएगा। मैंने पहले ही वीडियो अपलोड कर दिया है और ये पार्ट टू है, दोनों को देख लेंगे और इसका और पार्ट मैं लेकर आऊंगा, तो आप बने रहिए। पार्ट थ्री बहुत जल्दी आएगी, आप इंतजार करें। और अगर नए सब्सक्राइबर है तो इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले। और पार्ट थ्री बहुत जल्दी आ रहा है, तो आप जरूर इसको बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें। Thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत।